हाय, क्या आपको under eye bags हैं ऐसे या फिर ऐसे? तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि under eye bags क्यों होते हैं, इसके क्या रीजंस हैं और क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं under eye bags के लिए। सबसे पहले हम समझते हैं कि under eye bags क्यों होते हैं, क्या रीजंस हैं under eye bags के। तो under eye bags में सबसे ज़्यादा कॉमन रीज़न यही है कि वाटर रिटेंशन हो जाती है, फ्लूइड रिटेंशन हो जाती है, जिसकी वजह से वो bags नज़र आते हैं। और फ्लूइड रिटेंशन क्यों होती है, क्या है वो रीज़न्स जो हमारे lifestyle में या जिन भी कारण से ये फ्लूइड रिटेंशन हमारी आंखों के नीचे होती है और जिसकी वजह से ये bags नज़र आते हैं, वो मैं अब आपको बताती हूँ। तो देखिए, सबसे कॉमन कारण तो ये है फ्लूइड रिटेंशन का, under eye bags का या अंडर आई स्वेलिंग का कि सॉल्ट इंटेक ज़्यादा हो। तो अगर सॉल्ट ज़्यादा खाएंगे तो ज़्यादा वाटर रिटेंशन होगी और वाटर रिटेंशन होने की वजह से under eye bags बनेंगे। और क्यों सबसे ज़्यादा ये वाटर रिटेंशन अंडर आई में नज़र आती है, उसका रीज़न ये है कि हमारी आंखों की स्किन बहुत पतली होती है, तो आंखों की स्किन थिन है और इसके अलावा वहाँ पे बहुत वैस्कुलेचर बहुत अच्छा है, जिसका मतलब वहाँ ब्लड सप्लाई बहुत अच्छी है। तो अच्छी ब्लड सप्लाई होने की वजह से और स्किन थिन होने की वजह से वहाँ बहुत आसानी से वाटर रिटेन हो जाता है और इसकी वजह से अंडर आई स्वेलिंग होती है। स्किन थिन होने के भी बहुत सारे कारण हैं। तो जैसे कि एज के साथ साथ स्किन पतली होती जाएगी, आंखों के एरिया की स्किन बहुत ज़्यादा थिन हो जाएगी और इस वजह से एज के साथ साथ ये आंखों के एरिया में फाइन लाइंस, रिंकल्स और अंडर eye bag ज़्यादा आसानी से बनते हैं। इसके अलावा सॉल्ट इंटेक के अलावा अल्कोहल कंज्यूम करने से भी वाटर रिटेंशन काफ़ी हो सकती है। इसके अलावा स्मोकिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है। तो स्मोकिंग से ये होता है कि कोलेजन ब्रेकडाउन बहुत आसानी से होता है, तो स्मोकर्स में स्किन का कोलेजन बहुत आसानी से ब्रेक करेगा और इस वजह से स्किन में फाइन लाइंस और रिंकल ज़्यादा आसानी से नज़र आएंगे। और आँखों में भी ये स्मोकिंग के जो मैनिफेस्ट करेगा, नज़र आएंगे, वो under eye bags के फॉर्म में कि आँखों में आंखें हमेशा टायर्ड लगेंगी स्मोकर्स की, आंखों की स्किन पतली हो जाएगी और आंखों में वाटर रिटेंशन अंडर आई में हो जाएगी या फाइन लाइंस और रिंकल्स आसानी से हो जाएंगे। तो स्मोकिंग एक दूसरा इम्पॉर्टेंट कारण है under eye bags के लिए। अब ये तो हुई वाटर रिटेंशन की बात, आ, लेकिन कई बार फैट हर्निएशन भी हो सकता है, जिसका मतलब है कि जो under eye bags आप देख रहे हैं वो एक्चुअली वाटर रिटेंशन नहीं है बल्कि फैट है। तो वो क्यों होता है? वो इसलिए होता है कि हमारी आंखों में नॉर्मली फैट आंखों के नीचे है और लेकिन किन्हीं कारणों से, aging के प्रोसेस से, स्किन लूज़ होने की वजह से वो फैट हर्निएट करता है, मतलब वो डिस्प्लेस हो जाता है और फिर वो आंखों के नीचे के एरिया में नज़र आता है। तो फैट हर्निएशन वाटर रिटेंशन के अलावा एक दूसरी चीज़ है जिसके वजह से आपको under eye bags अपने नज़र आ सकते हैं। तो अब ये बात हुई रीज़न्स की कि क्यों under eye bags हो रहे हैं, ये क्या हो रहा है, ये क्यों बन रहे हैं। अब हम बात करेंगे कुछ Home remedies की जो आप कर सकते हैं जिससे कि under eye bags कम हो। तो Home remedies में जैसे मैंने आपको बताया कि ब्लड सप्लाई ज़्यादा है और उसकी वजह से फ्लूइड रिटेंशन हो रही है, वाटर रिटेंशन हो रही है, bags बन रहे हैं, तो ऐसे में कोई भी वो Home remedy जो आपके वहाँ पे ब्लड सप्लाई को कंस्ट्रिक्ट करेगी, ब्लड वेसल्स को श्रिंक करेगी, वो Home remedy फ़ायदा करेगी आपके अंडर आई की स्वेलिंग को कम करने में। तो ऐसे में कुछ अच्छी Home remedies जैसे कि आप एक स्पून को रेफ्रिजरेट करके फिर ठंडा कोल्ड स्पून अपनी आँखों के नीचे लगा सकते हैं और जिससे कि ये होगा कि ब्लड वेसल्स श्रिंक करेंगी और bags आपके कम हो जाएंगे। दूसरा एक बहुत ही अच्छा तरीका है टी bags. तो टी bags को भी आप रेफ्रिजरेट कर सकते हैं और उसे अंडर आई एरिया में लगा सकते हैं। ठंडा होने की वजह से ये ब्लड वेसल्स को श्रिंक करेंगे और उससे आंखों के नीचे की स्वेलिंग कम होगी। और क्योंकि ग्रीन टी में कुछ अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं तो उनकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ की वजह से इन्फ्लेमेशन भी कम होगी, एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट भी मिलेगा। तो ये और भी अच्छा तरीका है अंडर आई स्वेलिंग को कम करने का। इसके अलावा आप कोल्ड कुकुम्बर स्लाइसेस भी लगा सकते हैं, वो भी इसी तरह से काम करेंगे कि ठंडा होने की वजह से आँखों की ब्लड वेसल्स को, स्किन की ब्लड वेसल्स को श्रिंक करके वो स्वेलिंग को कम करेंगे। अब ये तो हुई Home remedies. कुछ lifestyle मॉडिफिकेशन, जैसा मैंने बताया कि सॉल्ट इंटेक को कम करें, अल्कोहल स्मोकिंग कम करें और इसके अलावा खाना हेल्दी खाएं। तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स अलग-अलग तरह के खाएंगे तो उनमें भी बहुत एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, तो ये सब कंज्यूम करने से हमारी स्किन हेल्दी रहेगी, तो अंडर eye bag ज़्यादा आसानी से नहीं बनेंगे। तो अब हम बात करते हैं अंडर आई क्रीम्स के बारे में। क्या हैं वो क्रीम्स जो आप लगा सकते हैं अंडर आई स्वेलिंग को, अंडर आई पफीनेस को, under eye bags को कम करने के लिए। तो इस पर मैंने कुछ वीडियोस भी बनाई हैं जिनमें मैंने बताया है कि अंडर आई पिगमेंटेशन के लिए क्या मॉलिक्यूल्स काम करेंगे, क्या क्रीम्स अच्छी रहेंगी, अंडर आई फाइन लाइंस और रिंकल्स के लिए क्या क्रीम्स अच्छी रहेंगी और अंडर आई पफीनेस के लिए क्या है वो मॉलिक्यूल्स जो आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, अंडर आई पफीनेस अगर है तो आपके लिए अच्छा रहेगा caffeine based under eye cream. तो कैफ़ीन के अंदर प्रॉपर्टीज़ होती हैं वेजो कंस्ट्रिक्शन की, जिसका मतलब है कि कैफ़ीन ब्लड वेसल्स को श्रिंक करके और जो भी उसकी वजह से फ्लूइड रिटेंशन हुई होती है, स्वेलिंग हुई होती है, वो सब कुछ कैफ़ीन कम करेगा। तो caffeine based under eye creams बहुत अच्छी रहेंगी अगर आपको under eye bags हैं और इसी वजह से, कैफ़ीन की इसी प्रॉपर्टी की वजह से कैफ़ीन बेस्ड क्रीम्स इस्तेमाल होती हैं सेल्यूलाइट को कम करने के लिए भी, क्योंकि सेल्यूलाइट भी में भी बहुत ज़्यादा स्वेलिंग और वाटर रिटेंशन होती है, तो वेजो कंस्ट्रिक्शन करके सेल्यूलाइट को थोड़ा कम किया जा सकता है। तो कैफ़ीन बेस्ड क्रीम्स वहाँ भी फ़ायदा करती हैं। तो अब ये तो हुई बात अंडर आई क्रीम्स की।
अब हम बात करते हैं प्रोसीजर्स की। तो जो भी आप Home remedies कर रहे हैं या क्रीम्स लगा रहे हैं, ये आपको अच्छा रिजल्ट देंगी, लेकिन ये टेम्प्रेरी रिजल्ट होगा। अगर हमें ज़्यादा अच्छा रिजल्ट चाहिए, ज़्यादा लंबे समय तक के लिए हमारा रिजल्ट लास्ट करे, तो ऐसे में या आपके अंडर eye bags ज़्यादा हैं, काफ़ी ज़्यादा हैं, तो ऐसे में ये Home remedies से फ़ायदा नहीं रहेगा, क्रीम से अकेले फ़ायदा नहीं रहेगा। तो ऐसे में आपके लिए हैं ये प्रोसीजर्स जो डर्मेटोलॉजी क्लिनिक्स में अवेलेबल हैं। तो इसमें एक काफ़ी अच्छा प्रोसीजर, बहुत पॉपुलर प्रोसीजर है रेडियो फ्रीक्वेंसी। तो रेडियो फ्रीक्वेंसी ऐसी टेक्नोलॉजी है जिससे अंडर आई एरिया में कोलाजन रिमॉडलिंग होगी और फर्मनेस होगी अंडर आई एरिया में, स्किन टाइट होगी और उससे फाइन लाइंस रिंकल्स तो कम होंगे ही, साथ में स्किन अंडर आई की काफ़ी फर्म होगी तो under eye bags भी बहुत कम होंगे। ये बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है, ये लेटेस्ट है, इसमें कोई डाउन टाइम भी नहीं है, जिसका मतलब है कि आप ये ट्रीटमेंट करा के इमीडिएटली आप अपने नॉर्मल लाइफ रिज्यूम कर सकते हैं और इसमें कोई रेडनेस वगैरह नहीं रहेगी ट्रीटमेंट के बाद। और आजकल ऐसी टेक्नोलॉजीज़ अवेलेबल हैं जिसमें ये आरएफ के स्पेशल अंडर आई प्रोब्स भी अवेलेबल हैं। तो ये अंडर आई प्रोब्स यूज़ करके आप काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट अपने अंडर आई एरिया में ला सकते हैं और इस टेक्नोलॉजी से आपकी आँखों का एरिया काफ़ी अच्छा रिजुविनेट होगा, आँखें कम टायर्ड लगेंगी और फाइन लाइंस रिंकल्स कम लगेंगे, आँखें काफ़ी रिजुविनेटेड लगेंगी और under eye bags कम हो जाएंगे। तो ये सबसे अच्छा तरीका है आरएफ टाइटनिंग का अंडर आई के लिए। और दूसरा कुछ और टेक्नोलॉजीज़ जो अवेलेबल हैं, ख़ास तौर पे ये मैं वो टेक्नोलॉजीज़ बता रही हूँ जो नॉन इन्वेजिव हैं, इसलिए क्योंकि काफ़ी लोग नॉन इन्वेजिव ट्रीटमेंट्स ही चाहते हैं। अब सेकंड एक काफ़ी अच्छा तरीका है फ्रैक्शनल लेज़र्स। तो फ्रैक्शनल लेज़र्स भी आँखों के एरिया को रिजुविनेट करते हैं और स्किन को फर्म करेंगे, कोलाजन रिमॉडलिंग करेंगे और उससे फाइन लाइंस, रिंकल्स और under eye bags काफ़ी कम होंगे। लेकिन फ्रैक्शनल लेज़र्स में हल्का डाउन टाइम रहता है, जिसका मतलब दो चार दिन के लिए थोड़ी स्कैबिंग होगी आई एरिया में और उसके बाद आपकी आंखें बहुत अच्छी लगेंगी। जैसे जैसे कोलाजन बनेगा तो रिजल्ट्स और एनहेंस होते जाएंगे। अब तीसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप कर सकते हैं under eye bags के लिए, अंडर आई एरिया को और इम्प्रूव करने के लिए, ये है फिलर्स। तो फिलर्स एक इंजेक्शन होते हैं जो ये हाइलुरोनिक एसिड बेस्ड इंजेक्शंस होते हैं जो आँखों के उस एरिया में इंजेक्ट किए जाते हैं, जिससे कि वो under eye bags कम दिखेंगे। तो इसमें ये होता है कि आपने देखा होगा जिन लोगों के काफ़ी ज़्यादा under eye bags हैं उनके आँखों के नीचे एक डीमार्केशन होती है, जो कि पता चलता है कि आइज़ का एरिया कहाँ पे ख़त्म हो रहा है और वहाँ पे अंडर आई स्वेलिंग आपको काफ़ी अच्छी दिखती है और चीक्स का एरिया अलग से नज़र आता है।
ऐसे में under eye filler कराने से ये कैमोफ्लाज किया जाता है और under eye filler कराने से वो जो सारी वाटर रिटेंशन है वो आ, उस एरिया से डिस्प्लेस हो जाती है और आँखों का एरिया काफ़ी अच्छा लगता है और under eye bags भी काफ़ी ख़त्म हो जाते हैं। तो फिलर एक बहुत ही अच्छा तरीका है under eye bags को मैनेज करने के लिए। अब अगर आ, आ, कुछ लोगों में under eye bags बहुत ही ज़्यादा हैं या फिर उन्हें परमानेंट रिजल्ट चाहिए तो ऐसे में आप ब्लेफरोप्लास्टी के बारे में देख सकते हैं। ब्लेफरोप्लास्टी एक सर्जिकल ऑप्शन है, तो अगर आप सर्जिकल ऑप्शन के लिए तैयार हैं तो आप ब्लेफरोप्लास्टी करवा सकते हैं, जो एक प्रोसीजर है आँखों के under eye bags को कम करने के लिए। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। स्किन से रिलेटेड और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप मुझे यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। हमारा इंस्टाग्राम और यूट्यूब हैंडल है Dadu Medical Centre. और हेयर से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप मुझे यूट्यूब हैंडल DMC ट्राइकोलॉजी पर भी फॉलो कर सकते हैं।